पूरानी पैंशन वाज़ाएं पूरानी पैंशन वाफ्ता को फिर से लागू करने को लेकर मोधी सरकार ने संसद में क्या कहा तो दोस्त हम आपको सब डीटेल में बताएंगे अगर आप हमारी चैनल पर पूस्टाइम विजिट कर रहे तो चैनल को लाइक कर दीजिए सब्सक्राइब कर दीजिए साथ ही समंदी जीतनी भी नूज जाती है उनकी नोटिफिकेशन आप लोगों के पास तुरंत पूस्के तो करते हैं वीडियो को फ्टाट भीना किसी दे रही कि दोस्तों पुरानी पैंशन स्कीम को फिर से बाहल करने पर केंदर सरकार का कोई इरादा नहीं है संसद में पर संकाल म विसंबर दास सुकराम सिंग्यादो और चाया वर्माने सरकार से सवाल किया था कि क्या राजस्तान सरकार ने न्यू पैंशन स्कीम वफता को बंग कर सभी ओफिसियल को पुरानी पैंशन वफता के दायरे में लाने का एलान किया है यह दिया ऐसा है तो क्या केंदर सरकार भ सबाब देते हुए वित्त राजे मंत्री ने काया कि राजस्तान सरकार ने 23 परवरी 2022 को अपने बजट बासन में 1 अपरेल 2004 से या उसके बाद न्यूक्त किये गए सभी सरकारी करमचारियों को पुरानी पैंशन योजना के तैत लाने का एलान किया है लेकिन केंदर सरकार के प पुरानी पैंशन को ही फिर से लागू करने के आदेव दिये हैं आलंकी करमचारियों की ओर से केंदर और बाजपा सासी तरह जो पर दबाव बढ़ गया है राजस्तान की असो गैलो सरकार ने राजे में फिर से पुरानी पैंशन योजना को बहाल करने का ऐलान किया है इसक सरकारी करमचारी सरकार के सामने यह मांग जोर सोर से उठा रही हैं उत्र-परदेश के हाल में ही हुए विद्यसभा चुनाओ में समाजवादी पार्टी ने अपने गोशना पत्तर में वादा किया है कि परदेश में सपागी सरकारी बनी तो पुरानी पैंशन योजना को फ हाल के दिनों में ही राजनीतिक गलियारों में भी पुरानी पैंशन योजना की चर्चा जोरों से है लाखो करमचारी आस लगाई हुए है कि पुरानी पैंशन योजना फिर से भाल की जाएगी लेकिन राज्यों के क्रमचारी ही नहीं केंद्रिय क्रमचारियों को भी इसका इंतजार है उमीद है कि सरकार कुछ केंद्रिय क्रमचारी को न्यू पैंसन स्कीम से ओल्ड पैंसन स्कीम में ला सकती है इन में वो क्रमचारी सामिल होगे जिनकी बर्ति के लिए विग्यापपनी कतिस दिसम्बर 2003 को या उससे पहले जारी किये गए थे सुप्रीम कोट के एक आदेश के बाद उनकी सुप्सराट ज्यादा बढ़ चुकी है ततकालिन परदानमंत्री अटल विहारी बाजपी की सरकार ने डिफेंस पोर्शिस को छोड़ कर एक रप्रेल 2004 से पुरानी पैंशन स्कीम की जगी हुई पैंशन योजना को लागू करने का ऐलान किया था इस तारिक से या उसके बाद जो भी सरकारी नोकरी जोईन करेगा उन्हें अपने वेतन से न्यू पैंशन की में पैंशन के लिए योगदान देना जरूरी कर दिया गया है दोस्तों के अंदर सरकार ने कई पैंशन योजना लागू की लेकिन इसे राजों के लिए अनिवारिया नहीं किया गया था बाद में दीरे दीरे अधिक तरह जो ने इसे अपना लिया लेकिन थोड़े समय के बाद नई पैंशन योजना का विरोज सुरू कर दिया गया था तो दोस्तों आज के लिए इतना ही मिलते नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जै हिन जै भारत